नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं ग्रैंड धर्मा सन्मार्ग। मीन राशि वालों, शुक्र का राशि परिवर्तन हो रहा है। शुक्र अभी तक धनु राशि में विराजमान थे, अब 28 जनवरी 2021 गुरुवार की सुबह तीन बजकर अठारह मिनट पर मकर राशि में प्रवेश करेंगे और यहाँ पर उनको साथ मिलेगा शुक्रदेव, सूर्य, बुध, देवगुरु बृहस्पति और शनिदेव। अब पांच ग्रह जब एक साथ होंगे, ऐसे में शुक्र मकर में जब आएंगे तब आप मीन वालों के जीवन पर इसका क्या प्रभाव पड़ेगा, आज हम विस्तार से आपके साथ साझा करेंगे। वीडियो के अंत तक बने रहिए और ये प्रेडिक्शन चंद्र राशि पर आधारित है। मीन राशि वालों, देखिए शुक्र जो है वो भौतिक सुख सुविधाओं को बढ़ाने वाले ग्रह हैं। जीवन में आप कितने सुख भोगेंगे, आपके जीवन में क्या-क्या आपको मिलेगा, सब कुछ शुक्र ही देते हैं। शुक्र के कारण व्यक्ति अच्छा पहनता है, अच्छे से रहता है, भोग विलास बढ़ता है, धन वैभव आता है। लेकिन शुक्र का ये परिवर्तन आप मीन वालों आपके जीवन में जो, अ, सामाजिक स्थिति है उसमें सुधार होगा, अपनों का, मित्रों का साथ मिलेगा, जीवन साथी के काम में, जीवन साथी की आय में वृद्धि होगी, जिसके कारण घर परिवार का बोझ भी कम होगा और इस समय दोस्तों के सहयोग से आर्थिक तंगी भी दूर करने में मदद मिलेगी। जो व्यापारी हैं उनके लिए शुक्र का ये गोचर ज़्यादा अच्छा है, क्योंकि धन, मान, प्रतिष्ठा तो बढ़ेगा ही, साथ ही आपका व्यापार में विस्तार होगा और कार्य क्षेत्र में आपके तमाम इच्छाएं भी आसानी से पूरी होगी। लेकिन देखिए शुक्र ग्रह आपकी राशि से एकादश भाव में आएंगे और एकादश भाव को लाभ का भाव कहते हैं। इससे बड़े भाई बहन का साथ, उनके साथ संबंध के बारे में भी जाना जाता है और आपके लिए खास तौर पर आर्थिक जीवन में जो अभी तक संघर्ष था, जो स्ट्रगल था, वो इस समय आपका, स्ट्रगल कम होगा, लाभ के योग बनेंगे और आर्थिक तंगी दूर होगी, जिससे का कारण आपको थोड़ी राहत भी मिलती हुई नजर आएगी। दूसरी तरफ कार्य क्षेत्र में आपको मेहनत भी करना होगा, ईमानदारी से कार्य करें तो सफलता जरूर मिलेगा। आप जॉब करते हैं तो आपके अधिकारी वर्ग आपकी ओर आकर्षित होंगे, आपका करियर में वृद्धि होगा, उच्च पद की प्राप्ति होने के योग है। और जो व्यापारी हैं उनके लिए तो धन, मान, प्रतिष्ठा, व्यापार में विस्तार और अभी तक जो अधूरी पड़ी हुई आपकी तमाम योजनाएं थी वो भी पूरी होगी, इसका आप लाभ उठा सकते हैं। पर्सनल लाइफ में आपकी जो सामाजिक छवि है वो बेहतर होगी और इस समय दोस्तों का, मित्रों का साथ मिलेगा, उनके साथ समय बिताने के अवसर मिलेंगे, उनका सहयोग मिलेगा। वैवाहिक जीवन के लिए भी अच्छा है, क्योंकि देखिए इस समय समृद्धि और सफलता दोनों ही प्राप्ति के योग बनते हैं, जो आपको खुशी देगा। तो पारिवारिक जीवन में, लव रिलेशनशिप में यह समय ज़्यादा अच्छा है। इस समय यात्रा के भी योग बनेंगे और सामाजिक दायरा बढ़ेगा, उसमें विस्तार होगा, जिसका जो फल है वो आगे चलकर आपको मिलेगा। खासकर जो विद्यार्थी हैं meen राशि के, उनकी पढ़ाई में अच्छा आपका दिल लगेगा, पढ़ाई कीजिएगा, बेहतर प्रदर्शन होगा, आपको सफलता मिलेगी और आपका स्वास्थ्य भी अच्छा रहेगा। क्या करें कि सब कुछ अच्छा हो जाए, ज़्यादा कुछ नहीं। आप चाहें तो सलाह लेकर ओपल धारण कर सकते हैं, या फिर ओम सुम शुक्राय नमः का जप करें, या आप चाहें तो स्फटिक की माला ही धारण कर लें। कोई भी एक चीज कर सकते हैं। फिलहाल विदा लेंगे। हर हर महादेव, धन्यवाद।